अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम देखेंगे changing the end of the story में कोई और वेरिएशन टीचर्स के पास मौजूद है, बिल्कुल मौजूद है, और हम उसको कहते हैं Story Completion via speaking activities, जिसके अंदर आप लिख नहीं रहे, आप बोल रहे हो। और इसके साथ जो सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है वो हमारी वर्बल कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत इम्प्रूव होती हैं और हमारी क्रिएटिव और इमेजिनेशन से रिलेटेड जितनी कैपेबिलिटीज़ हैं वो वर्बली एक्सपोज भी होती हैं, एक्सप्रेस भी होती हैं और इम्प्रूव भी होती हैं। सो, इस एक्टिविटी में क्या किया जा सकता है, एज अ टीचर जो है आप क्लास को एक सर्कल में ले सकते हो और आप सेंटर में बैठ सकते हो और अपनी एक कहानी उनके सामने शुरू कर देते हो और वो कहानी जो है वो एक स्पॉट पे जाके रुक जाती है और आप अपने साथ वाले स्टूडेंट को कहते हो कि आप उस कहानी को आप आगे लेके चलो। सो, हर स्टूडेंट ने आठ से नौ या छः से सात डायलॉग्स जो होते हैं वो कहानी के अंदर ऐड ऑन करने होते हैं और जब वो स्टूडेंट अपनी उस कहानी को एंड ऑन कर लेता है, अपने डायलॉग्स को एक और नए प्लॉट तक पहुंचा देता है, तो अगला स्टूडेंट उसको वहाँ से लेके आगे चलता है। सो, इस तरीके से आ, हर स्टूडेंट हो सकता है कैरेक्टर को बिल्कुल चेंज कर दे, अगला स्टूडेंट या सिनेरियो बदल दे आ, या कहानी की जो नैरेटिव एलिमेंट्स हैं उसको चेंज कर दे और अगले स्टूडेंट को चैलेंज करे कि देखे कि उस कहानी को अब कैसे आगे लेके चलता है। तो ये स्पोकन स्किल्स के जो हैं इसके अंदर हमारी अब वो इम्प्रूव होना शुरू हो जाती हैं। अब इसके अंदर बच्चों की स्पोकन स्किल तो डेवलप होती ही होती हैं, बल्कि उनकी क्रिएटिविटी भी खुल के सामने आती है कि वो बुनियादी तौर पे अपनी वोकैबुलरी, जुमले, इमेजिनेशन और उस स्टोरी से रिलेटेड जो जॉर्गन्स या इम्पोर्टेंट सेंटेंसेस या एलिमेंट्स हैं वो उनको डिफ़ाइन करते चले जा रहे होते हैं अपनी बैंक ऑफ वोकैबुलरी से इस्तेमाल करते हुए, और एक दूसरे की वोकैबुलरी जो है वो सुन रहे होते हैं, सेंटेंसेस सुन रहे होते हैं, इमेजिनेशन सुन रहे होते हैं और आगे उस कहानी को बिल्डअप करते चले जाते हैं। इम्पॉर्टेंट चीज़ इसके अंदर ये है और बहुत ही क्रिएटिव चीज़ ये है कि कहानी आपके सामने मौजूद ही नहीं है, ये कहानी आप खुद बना रहे हैं, आप कहीं से पढ़ नहीं रहे। अब जब आपकी बारी आई और आपके ऊपर वो कैरेक्टर आ गया है तो आप उसमें एक नया कैरेक्टर भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, उसकी उस कैरेक्टर से लड़ाई करा सकते हैं और उसको बहुत ही क्रिटिकल सीन के ऊपर या स्टेज के ऊपर आके आप अपने अगले फ्रेंड को कह सकते हैं now start up your explanation of the story, वो उसको एक्सटेंड कर सकते हैं, वो उसे आगे लेके जा सकते हैं। क्या फ़ायदा है इस एक्टिविटी कराने का? आ, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं वो है कम्युनिकेशन स्किल्स जो हैं इससे इम्प्रूव होती हैं। हमें अक्रॉस द कल्चर जो है डिफरेंट किस्म की चीज़ों का पता चलता है। हम जब आपस में इकट्ठे बैठे होते हैं, हर बच्चा स्टोरी को अपने बैकग्राउंड के मुताबिक लेके आगे बढ़ा रहा होता है, तो इट इज़ गुड way to understand कि हर बच्चा किस वैल्यू बैकग्राउंड से आ रहा है, किस कल्चर बैकग्राउंड से आ रहा है और वो कैसे कैरेक्टर को डिफ़ाइन कर रहा है और वो देख रहा है। इससे हमें अपॉर्चुनिटी मिलती है डिफरेंट किस्म के कल्चरल हेरिटेज को समझने में और अपने कल्चर को भी समझने में। आम डिफरेंट किस्म के लोगों से इसमें वाकफ़ियत हमें होती है। मुख्तलिफ़ जगहों के बारे में हम इसमें इंफॉर्मेशन ऐड ऑन कर सकते हैं और सिचुएशंस के बारे में ऐड ऑन कर सकते हैं और अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर सकते हैं। कस्टम्स और वैल्यूज़ के बारे में कर सकते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के रस्म व रिवाज क्या होते हैं, कैसे बदल सकते हैं, हमारे स्टूडेंट ही उन्हें कैसे चेंज करते जाते हैं अपने बैकग्राउंड की वजह से। सो, uh, इस तरीके से एक और चीज़ पता चलता है कि आपके कितने ही स्टूडेंट क्यों ना हो और हम कितने ही डिफरेंट क्यों ना हो, हमारे अंदर बहुत सी वैल्यूज़ की, कल्चर्स की और बिलीफ सिस्टम की सिमिलैरिटीज़ भी मौजूद हैं जो हमें जोड़े रखती हैं। और इसमें बेनिफिट क्या है, आ, ये आपकी वेल बीइंग को प्रमोट करता है और एक बहुत ही रिलैक्सिंग एक्टिविटी है। आपकी क्रिएटिविटी जो है इसके अंदर वो खुल के सामने आती है, स्टूडेंट की पार्टिसिपेशन बढ़ती है। जो बच्चे चुप करके बैठे होते हैं आप वो भी आके कहानी में प्लॉट ऐड करते हैं और कहानी को ट्विस्ट देते हैं और अपने डायलॉग्स ऐड ऑन करते चले जाते हैं। इमेजिनेशन और क्रिएटिविटी आपकी खुल के सामने आना शुरू हो जाती है। स्टूडेंट के दरमियान एक कॉपरेशन, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म की जो है कोऑपरेटिव एक्टिविटी है, जिसमें वो एक दूसरे के प्लॉट्स के ऊपर, एक दूसरे की जहाँ कहानी ख़त्म हो रही है वहाँ से कहानी लेके चल रहे हैं और एक दूसरे को चैलेंज भी कर रहे हैं और एक दूसरे को फैसिलिटेट भी कर रहे हैं और एक्सप्लेन भी कर रहे हैं अपनी स्पोकन कम्युनिकेशन स्किल्स से कि कैसे कहानी को बिल्डअप किया जा सकता है और समझा जा सकता है क्लियर जुमलों में, क्लियर टर्म्स के साथ, क्लियर चीज़ों के नाम के साथ। और डेफिनेटली हमारी लिसनिंग स्किल्स इसके साथ बहुत इम्प्रूव होती हैं जब हम बड़े गौर से सुन रहे होते हैं कि कहानी कैसे डेवलप हो रही है, यहाँ तक आ चुकी है, अब मेरे तक आने से पहले मुझे समझना है कि ये तमाम लोग क्या बता चुके हैं और कहानी अब कहाँ तक पहुँची है। तो आप बहुत ही अटेंटिवली उस कहानी को सुन रहे होते हैं ताकि जब आपकी बारी आए तो आप उसके अंदर अपने डायलॉग्स ऐड ऑन कर सकें।